हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर पूजा और आज हमारे साथ हमारे क्लिनिक पर हैं हमारी patient निकिता। निकिता कुछ समय पहले हमारे पास अपने दांतों में कैविटीज़ की प्रॉब्लम को लेकर आई थी। उनको कुछ टीथ में पेन भी था और उनको काफ़ी इससे दिक्कत हो रही थी। उन्होंने हमारे क्लिनिक पर ट्रीटमेंट लिया और उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा हमारे क्लिनिक पर, आइए जानते हैं निकिता से। तो friends, come on let's meet Nikita.
Hello friends, मेरा नाम निकिता है। मैं आज आपको अपने टीथ से रिलेटेड कुछ बताना चाहती हूँ। मेरे टीथ्स में कैविटीज़ और भी कैविटीज़ पेन इस तरीके की समस्याएँ थी। मैंने आस-पास के सारे डेंटिस्ट को मतलब सर्च किया, गूगल किया, फिर मैं एक दो डेंटिस्ट के पास गई भी जिन्होंने मेरा ट्रीटमेंट किया। बट ट्रीटमेंट उन्होंने किस तरीके से किया मुझे कुछ भी सेटिस्फेक्शन नहीं मिला। मेरे टीथ में पेन होता ही रहा और कैविटी की फीलिंग वगैरह भी उन्होंने ठीक से नहीं की। फिर मैंने काफ़ी सर्च किया तो मुझे Dr Pooja Sharma के बारे में पता चला। फिर मैं उनसे कांटेक्ट किया मैंने उनसे, तो उन्होंने मुझे फिर अपॉइंटमेंट दिया। जब मैं उनके पास आई तो उन्होंने मेरे दांतों का चेकअप किया और एक्सरा किया। फिर उन्होंने मुझे बताया कि तुम्हारे टीथों में मतलब कैविटीज़ है और भी इन्फेक्शंस है। तो फिर मैंने उनसे पूछा मतलब इसके लिए क्या ट्रीटमेंट बेस्ट रहेगा, तो उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि मतलब जो डीपर ज़्यादा मेरी गहरी जो फीलिंग्स थी उन्होंने उसमें आरसीटी के लिए सजेस्ट किया और फिर उसके ऊपर कैपिंग के लिए सजेस्ट किया। और जो मेरे मतलब थोड़ी आ, मतलब कम उसकी कैविटीज़ थी उन्होंने उस पर कंपोजिट फिलिंग के लिए सजेस्ट किया। फिर जैसा उन्होंने कहा मैंने वैसा ही प्रेफर किया और अपना ट्रीटमेंट Dr Pooja Sharma से शुरू करवाया। तो उन्होंने मेरे दांतों की आरसीटी की, बिल्कुल भी आरसीटी में दोस्तों ये गलत मिथ बना हुआ है लोगों का कि आरसीटी पेनफुल होती है, वे ये बिल्कुल भी पेनफुल नहीं होती है, आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा, एकदम पेनलेस ट्रीटमेंट होता है आरसीटी का। आरसीटी से डरे नहीं दोस्तों। अगर आपको डॉक्टर आरसीटी सजेस्ट करते हैं तो उसको बिना डर के, बिना डर के, बिना झिझके आरसीटी ट्रीटमेंट को करवाएं, जिससे आप अपने दांत को एक अच्छी लाइफ दे सकते हैं। फिर Dr Pooja Sharma ने मेरा आरसीटी बिना पेनलेस, दोस्तों पेन बिल्कुल भी नहीं होता है, मैं फिर कहूँगी, डॉक्टर ने मेरा आरसीटी किया, उसके ऊपर कैपिंग लगाई और जो दांतों में थोड़ा कम था मतलब कैविटी, उसको उन्होंने फिलिंग से ठीक किया। आज मेरे दांत पूरी तरीके से ठीक हैं और अच्छे हैं, हेल्दी वे में अच्छे से हैं, हो गए हैं मेरे दांत। और मैं ये कहूँगी जिनको भी अगर दांतों में कोई भी दिक्कत है, कैविटीज़ है, दांतों में और भी कई तरह के इन्फेक्शन है, कुछ भी है, तो एक बार पूजा शर्मा, Dr Pooja Sharma के क्लिनिक पर ज़रूर VISIT करें, उनसे अपने दांतों का चेकअप करवाएं।
जिससे वो आपके दांतों को चेक करके उनके लिए जो बेस्ट ट्रीटमेंट होगा वो आपको सजेस्ट करेंगी। Dr Pooja Sharma एक बहुत ही अच्छी डेंटिस्ट हैं। वो हर ट्रीटमेंट को बहुत ही प्यार से और बहुत ही अच्छे से सक्सेसफुली ट्रीट करती हैं। ओके, धन्यवाद दोस्तों।
तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी patient Nikita and I hope आपको निकिता का एक्सपीरियंस जानकर ये बिल्कुल क्लियर हुआ होगा कि Root Canal Treatment एक बिल्कुल ही पेनलेस ट्रीटमेंट है। ये आपके दांत की एक तरह से एज को बढ़ा देता है, उसको वापस हेल्दी कर देता है, उसको वापस फंक्शनिंग मोड में ला देता है। तो definitely friends, I would advise you कि अगर आपको दांत में किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत हो रही है, आपको खाना चबाने में दिक्कत हो रही है, तो आप अपने डेंटिस्ट से as soon as possible appointment लें और डेंटिस्ट द्वारा रिकमेंडेड ट्रीटमेंट बिल्कुल सिंसियरली फॉलो करें। तो नो डाउट आपकी, आपका डेंटिशन और आपकी स्माइल ऐसे ही हमेशा लॉन्ग लास्टिंग, हेल्थी और हैप्पी रहेगी। Thanks for watching the video.